वीडियो काफे जादा वाइरल और बहुत दुख की बात है कि जिस देश में आली शक्ती दिंदाबाद के तो इसी देश में कुछ ऐसी घटला जब खड़ती है और हो भी ऐसी जगे पर महीला को अरुप से फिल हो देगे यहां जाएंगे हमारी कुछ हमारी कुछ हमारी कुछ कि मुझे थोड़ा सभी आपास होता कि यह लोग मेरे साथ ऐसा गलत करने वाले थे मुझे बद जस्त पीछे से कॉल आए कि यहां से निकल जाओ क्योंकि और भी भीड आ रही है शाद भीड में यह लोग आपके साथ कुछ गलत कर सकते हैं उसके बाद से सुनके पापा ने रोने लगे और पापा बस मुझे निकाल रहे थे और वो औरते मेरा मतलब रास्ता रोक रहे थी मुझे जाने नहीं दे रहे थी यहां तक कि जो रोड पे गाड़िया चल रहे थी मैंने खटकटा के उनसे भीक मांगी कि मुझे बिठा लो भईया प्लीज बिठा लो महां प उनको मतलब आगे बढ़ाओ ये सब चीजे क्या है वहां की जनता ने सपोर्ट तक ने किया तो वो जो मैं इंस्टाग्राम पर मोटिवेशनल वीडियो देखती हूं कि एक लड़की मतलब वो लड़की मर गई उसका रेप हो गया मर गई और वो लड़का उसे पत्थर मार उसकी वीडियो बनाने का लोगों के पास टाइम है बट ये नहीं कि उसका पत्थर चीनलो और उसको थपड़ मार के उसको निकाल दो लड़की की जान बचा लो कल को अगर मैं मरती उस रोड पे लोग बोलते भीड में अर्चना की मौत हुई बट आज जब में जिन्दा क्योंकि मेरे साथ सामने हुई है मैंने देखी है चीजे वो जिस तरह से मैंने डुपटा कीच रहे मुझे बोनट पे मारा है उन्होंने धक्का देखे मेरे पापा को लात मारी है मेरे पापा कम से कम एक बुजूर्ग का लियास तो करते अरे मैं जैसी भी थी आपकी सबस्क्राइब को भी तब हमारी पार्टी को यह जब आप अधे मिलेगी तो मेरे लिए खुद इतना शॉकिंग था क्पेंगी जहां से जो डेली है वो एक सेंटर है मैंने पहले भी काये कि वो राजधानी है और देश के हर स्टेट में हर कोई जाता है कि हमें वहां से सुरक्षा प्रदान हो और वो जब खुछ जा रही है जैसे कि उन्होंने अभी आपको पताया और जो उनके साथ वहार हुआ पार्टी के एक दम कारह लेकर बाहर तो ये बहुत ही निन्दनी है जो ये हुआ है ये एक अपराध है और मैं चाहती हूँ जैसे इन्होंने अभी राहूल Gamba जीसे और प्रैंका जीसे से किया है और ये बहुत बढ़ा फेस पार्टी का रही है इतना काम इन्होंने इतनों साल किया उसके बाद अपने बलबूते पे यहां तक पहुंचना और उसके बाद इनके साथ रोड पे ऐसा वहवार होना, इनके पिता जी के साथ, इनके स्टाफ के साथ, तो मुझे यह लगता है कि इसके उपर बहुत जल्दी उनको एक्शन लेना चाहिए और मेरी भी उनसे रिक्वे जाए जहां तक मेरा मानना है इस चीज के और मैं अकेली नहीं हूं, मेरे से पहले कितने लोगों ने उस पे F.I.R. किये है, उस पे कंप्लेंड किये, बट मुझे रीजन समझ में नहीं आ रहा है कि अभी तक एक्शन क्यों नहीं लिया गया है, लेकिन जिस्तर की से कहा जात हम अपने उपर ध्यान दे, मुझे लगता है इस भारत का अगर एक एक बंदा ये सोचने लगे कि हाँ, आज से मुझे दूसरे की मदद करनी है, फिर चाहे वो लड़की हो, इस पेशल लड़की के लिए, चलो आप एक परसंट एक शराबी की मदद ना करो, लड़की की, ए और एक इंसान ये सोच लहता है कि मुझे मदद करनी तो मुझे लगता है कि लड़की सुरक्षित है। मुझे तो यह लगता है क्योंकि वो अल्रेडी बहुत अच्छा काम कर रही है और मुझे लगता है कि स्पेशली जो हमारा महिला समाज है उनको इनके फेवर में खड़े होना चाहिए क्योंकि इनका तो अर्चना बहुत नोन फेस है अगर इनके साथ ही हो सकता है तो एक आम महिला अगर वहाँ जाती है तो उनके साथ क्या वहवार हो सकता है और शायद आज आज आप सभी मीडिया भाइबन जितने भी हैं वह अर्चना को सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग अर्चना को सपोर्ट करें और मैं चाहती हूँ कि कल और लोग उठें इसके उपर बात करें और उनको पूरा का पूरा सपोर्ट मिले बट अगर एक नॉर्मल एक आम महिला के साथ ऐसा होता है तो आप वैसे ही देखते हो जैसे उन्होंने बताया कि एक लड़की को मार दिया जाता है और उसके उपर उसका वीडियो शूट करने का समय है बट उनको बचाने का समय नहीं है लोगों के पास और जैसे इन्होंने दरखास की लोगों से जो यह कमांडों की मैं सुन रही थ कि इस देश में जो ऐसे लोग है उनको हटा के एक नए लोगों को मुका मिले और पाटी पे जल्दी से जल्दी क्योंकि क्या होता है कि जैसे मैं नॉर्मल एक एक जामपल देती हूं कि एक माह है वो अपना खाना पिना मत भार काम करके पोचा जाड़ू करके घर में पैसा ला जाती है बड़ पती या बच्चे दारू में उड़ा देते हैं तो वैसे ही पाटी मतलब जो सिच्वेशन है हमारी पाटी की हो गई है राहूल गांदी जी इतनी मेहनत करते हैं प्रेंका गांदी जी इतनी मेहनत करती है बड़ संदीप जैसे लोग पूरी मेहनत पे पानी तो मुझे लगता है कि नहीं और आपको यह भी पताना चाहती हूं कि CP जैसे मतलब लाइक AICC जैसे जैसे दस जनपत जिसे बोला जाता है जहां पर कितने ही MPs की घर हैं, कितने ही महां पर मिनिस्टर्स हैं और कितने ही महां के स्कूरिटी गार्ड पर पुलीस लगी हुई है, उस जैसे जगा पे मेरे साथ यह चीज़े हो सकती है, मीडिया के माधियम से सारे चीज़े कल को मैं कोई भी इवेंट में जाती हूं और आप लोगों को पता ही है, कि इवेंट में जाने से यह उससे हद तक भी जा सकता है क्या अगता है कि पहले अगर यह खबर सब जगा पहुंच रही है, जो हम जहां तक पहुंचाना चाहते हैं, मैं चाहते हूं कि उनको शुरक्षा परदान की जाए पहले, क्योंकि जैसे कि उन्होंने बताया कि अल्ड़ी उनके इवेंट्स ह कर रही हैं, जैसे आप खत्रों की बात कर रहे हैं, तो कहीं पे भी कुछ भी पॉसिबल हो सकता है अभी, तो मेरी यह रिक्वेस्ट है, आपके माध्यम से कि इनको पहले सुरक्षा परदान की जाए, और फिर उसके बाद जो भी है, वो एक लीगल एक्शन इस पे लिया जा है जो हट आप से वहाथ जापश थी हम चूपळ कि अजय जो तो सब्सक्न तरही है WITH आपके थो हो Арसень की मेरी है, खेया में।